एवरीवन, आज मैं बना रही हूँ चीज़ गार्लिक ब्रेड, जो बहुत ही अच्छा बनता है घर में और आप लोग बना सकते हैं और अपने बच्चे को खिला सकते हैं। घर अगर बाहर गए रेस्टोरेंट में खाने तो बहुत इंतज़ार भी करना पड़ता है और ख़र्चे भी बहुत होते हैं और ये घर में बनाने पर ना ज़्यादा मेहनत है, ना ज़्यादा खर्चा है तो आप लोग ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा मेरे वीडियो को। चैनल पर आए हैं फ़र्स्ट टाइम तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा। तो मैं जो जिस टाइप से बना रही हूँ, प्लीज़ आप लोग फॉलो उसी टाइप से कीजिएगा तो बहुत ही अच्छा बनेगा, फ्लफी बनेगा। तो मैं अभी जो बना रही हूँ उसमें हाफ मैंने दो कप ली हूँ आटा, जिसमें एक कप है मैदा, एक कप है गेहूँ का आटा, तो मिक्स करके मैं बनाई हूँ। और एक टाइप का जो है वो सिर्फ मैदा का है। तो प्लीज़ आप लोगों को जिस टाइप से बनाने का मन हो उस टाइप के बना सकते हैं, जैसा भी मैदा का बनाए खाली या सिर्फ आटे का बनाए या आटा मैदा मिक्स करके बनाए। तो चलिए इसके लिए मेरे किचन में जाना पड़ेगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। हेलो एवरीवन, आज मैं चीज़ गार्लिक ब्रेड बना रही हूँ, जो बहुत ही अच्छा बना है, सॉफ्ट बना है। और ये आधा हाफ मैदा हाफ गेहूँ के आटे से बनाई हूँ। तो इसके लिए पहले ईस्ट को रखना है फॉर्मेट होने के लिए। तो ईस्ट के लिए मैं हल्का गर्म यानी कि वार्म वाटर को रखना है, तो हल्का वार्म वाटर की हूँ। और दो चम्मच शक्कर यानी दो चम्मच चीनी डाली हूँ। और हाथ गर्म जितना हो सके अंगुली उतना गर्म पानी लेना है, ज़्यादा गर्म नहीं और ज़्यादा ठंडा भी नहीं। उसके बाद चीनी में पानी रखी और मिलाया। उसके बाद जो है सो इसमें दो कप मैदा और आटा मिला के ली हूँ, तो एक चम्मच ईस्ट, ड्राई ईस्ट डालना है। तो ईस्ट आपका जो है सो जितना फ्रेश रहेगा उतना अच्छा बनेगा। तो और ज़्यादा दिन का हो जाएगा या एक्सपायर रहेगा तो फिर वो नहीं बनेगा, बेकार हो जाएगा। तो बहुत ही अच्छा फ्लफी बना हुआ है मेरा गार्लिक चीज़ ब्रेड। तो देखिए मैं दिखा रही हूँ कितना अच्छा बन रहा है। तो ये गेहूँ और मैदा मिक्स का है, जो मैदा और गेहूँ आधा आधा, एक कप मैदा एक कप गेहूँ का आटा है। और ये जो है सो सिर्फ मैदा का है। तो मैदा वाला जो है सो थोड़ा ज़्यादा फ्लफी बनता है।
ये मैदा का है और पहले जो काट के दिखाई हूँ वो मैदा और गेहूँ के आटे दोनों मिक्स था। तो आपकी मर्ज़ी जो बनाना चाहे, जिस टाइप से बनाना चाहे उस टाइप से आप जो डाल के बनाना चाहे बना सकते हैं। तो अभी मैं मैदा और आटा मिक्स वाला बना के दिखा रही हूँ। अब इसमें नमक एक चम्मच डाल दिया और इसके बाद ईस्ट दस मिनट के बाद तैयार हो गया, फॉर्मेट हो गया। अब इसमें जो है सो ईस्ट को मिला के और डाल दे अच्छे से। और इसमें कुछ अभी डालना नहीं है, सिर्फ नमक डाली हूँ और आटा, मैदा और इसके बाद जो है सो नमक मिला के अच्छे से और इसको ढक के रख दे। एक घंटा या डेढ़ घंटा रख दे इसको ढक के, तो ये फूक के हो जाएगा, फॉर्मेट होके डबल हो जाएगा। तो इसमें थोड़ा सा हाथ में ऑयल ले ले और इसको जो है सो आटे को अच्छे से गूँथे। ऑयल डालने पर क्या होता है कि जो चिपचिपा जो रहता है आटा का, तो थोड़ा उतना चिपचिपा नहीं होता है। तो आप सूखा आटा भी डाल के इसको गूँथ सकते हैं, डो तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब ये गार्लिक ब्रेड है तो मैं गार्लिक का पेस्ट है, लहसुन को पीस के और मैं बटर, नमकीन वाला बटर है, अगर सॉल्टलेस बटर हो तो आप उसमें सॉल्ट डाल दे थोड़ा सा। तो ये सॉल्ट वाला है तो इसलिए इसमें जो है सो सॉल्ट नहीं डालना है। तो इस बटर में गार्लिक पेस्ट मिला दिया और इसके बाद ये आटा जब तैयार कर रही हूँ ना गार्लिक ब्रेड का, उसमें मिला देना है एक चम्मच, तो थोड़ा ज़्यादा फ्लेवर आएगा, अच्छा फ्लेवर आएगा। इसलिए मैं आटे के अंदर ही ये पेस्ट मिला के डाल दी हूँ। अब इसको डो को डिवाइड कर ले और ढक दे थोड़ा देर के लिए, 10-15 मिनट के लिए ढक के रख दे। 15-20 मिनट में ये थोड़ा और फॉर्मेट हो जाएगा। अब ये मायोनीज है, मायोनीज में अंदर फिलअप करने के लिए तो मायोनीज के अंदर मैं हर्ब्स डाली हूँ, पास्ता मसाला, और इसके बाद ये गार्लिक है तो गार्लिक पेस्ट को मैं बटर में मिला के रखी हूँ। तो अब जो है सो डो लेना है और सूखा आटा लगा के उसको बेलना है।
पतला नहीं बेलना है ज़्यादा, मीडियम ठीक बेलना है। और इसके बाद इसमें अब बटर वाला ये गार्लिक और बटर को लगा दिया। इसके बाद जो है सो मायोनीज लगा दिया। तो मायोनीज थोड़ा थोड़ा डाल दे और उसके बाद जो है सो ग्रेटेड चीज़ डाल दे। अगर ऐसे डालेंगे मायोनीज के साथ तो बहुत अच्छा चीज़ जो है सो पिघला हुआ रहता है तो अंदर जो है सो अच्छा खाने में लगता है। अब सबको अच्छे से बंद कर दे डाल के, उसके बाद ऊपर से चाकू के सहायते से हल्का हल्का कट लगा दे और इसको रख दे। ऐसे ही सारे डो को तैयार कर लेना है और ढक के रख दे इसको। आधे घंटे में ऐसा फूक के हो जाते हैं, फॉर्मेट होके बड़े बड़े हो जाएँगे तो फिर बेक करने के लिए तैयार हो गया है। अब कढ़ाई में मैं बेक कर रही हूँ, आप जिसमें बेक करना चाहे बेक कर सकते हैं, ओवन में करना चाहे तो ओवन में कर सकते हैं, या मैं कढ़ाई में की हूँ आप कुकर में भी कर सकते हैं, जिसमें भी बेक करने में इजी हो आपको उसमें बेक कर सकते हैं। और जब बेक करना हो उससे पहले इसमें गार्लिक और बटर का पेस्ट जो मिला के रखी हूँ उसको लगा देना है ऊपर से और उसके बाद बेक कर दे। तो पहला बार बेक करने में थोड़ा टाइम लगेगा और दूसरे टाइम से जब ये अच्छे से गर्म हो जाता है कढ़ाई तो फिर जल्दी जल्दी बेक होता है। तो हाई फ्लेम ही रखना है और उसके बाद जो कलर आ जाएगा तो फिर उतार ले इसको। बिल्कुल भी नहीं जलता है ये, ऐसे इस टाइप से रखेंगे, बटर पेपर के साथ ही रखेंगे तो जलता नहीं है इसके नीचे बेस में। अब इसको कपड़ा, कॉटन के कपड़ा को हल्का गीला करके और ऊपर से ढक के थोड़ा देर छोड़ दीजिए, एकदम ही सॉफ्ट हो जाएगा। और ऊपर से बटर लगा दे थोड़ा सा। तो देखिए कितना अच्छा गार्लिक ब्रेड बना हुआ है, गार्लिक चीज़ ब्रेड है, तैयार हो गया आप खाने के लिए। आप किसी भी केचप के साथ, टमाटो केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं या वैसे भी खा सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत अच्छा बनता है। आप अपने घर में बच्चे को बना के खिला सकते हैं, आप बाहर जाने की ज़रूरत भी नहीं है। आप रेस्टोरेंट में जाए, इतना वेट करें, इंतज़ार करें, फिर इसके बाद आपको मिले, इससे अच्छा आप उतना देर में घर में ही क्यों नहीं तैयार कर लें। तो बहुत ही अच्छा है और घर में मन भर खाने को भी मिलता है और बाहर जाए तो इतना महँगा भी मिलता है, उसके बाद जो है सो मन भर खा भी नहीं सकते हैं। अगर ऊपर से आपकी चॉइस है, अगर ऊपर से चिली फ्लेक्स डालना चाहे, हर्ब्स डालना चाहे तो डाल सकते हैं। और उसके बाद जो है सो सर्व करें, बहुत ही अच्छा बनता है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरी Recipe पसंद आती हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.